सब्सक्राइब करें सिग्मा यूथ इंजिनियस चैनल को और पहले आइकन को दबाएं ताकि आप देख सकें हमारी लेटेस्ट इंजिनिरिंग वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपके अपने चैनल सिग्मा यूथ इंजिनिस पे मेरा नाम है वेपे नयादव और आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है कितनी मेहनत कर रहा है और उसकी ग्रोथ किस मेहनत के हिसाब से होनी चाहिए तो उसके लिए आपको एक स्केल की जरूत पड़ती है उस स्केल से आप उसकी इफिशिंसी को निकाल सकते हैं कि वो अपरेटर कितनी मेहनत से आपको प्रोड़क्शन दे रहा है इसके लिए दो म calculation आनी चाहिए और यह calculation जो होती है जाड़ा तर industries में होती है ठीक है तो यहाँ बना आपको explain करता हूँ कि किस तरह से आप जहे operator की efficiency को निकाल सकते हैं operator की efficiency को निकालने के लिए आप जहे screen पर देख लिए आपको एक example के थिरूप समझाने की कोशिश करता हूँ एक CNC machine line है ठीक है उसमें bearing का production होता है और उस bearing को बनाने के लिए आपको जो है दो मिनट का cycle time चाहिए होता है यानि कि एक bearing को बनाने में आपको दो मिनट जो है cycle time की ज़रूद पड़ती है और आपकी जो shift है वो 8 गंटे की shift है यानि कि आपको जो है टोटल time मिला हुआ है 480 मिनट का यानि एक shift में आपको 480 मिनट का time मिलता है ठीक है उसमें आपके पास आदे घंटे का lunch होता है 15-15 मिनट के 2 tea breaks होते है ठीक है तो ये आपके 60 मिनट जो है loss time में calculate होंगे 480 मिनट total time था 60 मिनट का आपका loss time हो गया तो आपके पास जो available time मिला जिसमें आप actual production को देंगे ठीक है तो वो आपका 420 मिनट है अब 420 मिनट में आपको जो है तार्गेट को पूरा करना है और तार्गेट को कैसे निकालते हैं तार्गेट प्रोड़क्शन का जो formula है तार्गेट प्रोड़क्शन इक्वल टू टूटल अविलेबल टाइम डिवाइड़ बाई cycle time मतलब जितना time आपके पास अविलेबल है उसको जो है cycle time से डिवाइड कर दीजिए तो आपके पास जो टार्गेट निकल कहा जाएगा कि आपको उस shift में इतना target पूरा करना है यहाँ पर देखिए मैं आपको calculation दिखा देता हूँ आपके पास जो टूटल अविलेबल टाइम है चारसो बीस मिनट का ठीक है डिवाइड़ बाई 2 इक्वल टू हो जाता है 210 यह 210 जो है आपका target है एक CNC operator का जो target निकल के आया है आपका 210 210 वर्कपीस जो है आपको बनाने है अब हमको देखना है कि actual production कितना हुआ for example के लिए उस operator ने 180 वर्कपीस बनाए यह जो है यहाँ पर देख सकते हैं actual production जो है 180 वर्कपीस बनाए target था 210 का तो अब आपको निकालनी है operator की efficiency तो operator efficiency का जो formula होता है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता operator efficiency equal to actual production divided by target production into 100 मतलब actual जो production उसने किया उसको target production से divide कर देंगे और उसको 100 से multiply कर देंगे तो आपका operator की efficiency निकल के आजाएगी यानि उसकी percentage निकल के आएगी कि इतना percentage जो है operator आपका efficient है यहाँ पर मैं आपको calculation करके दिखा देता हूँ आपका जो actual production है 180 था multiply by 100 और उसको divide करना है आपको target production से target आपका यहाँ पर दिखाया हुआ है 210 तो divided by 210 equal to हो जाएगा 85.7 यह जो है 85.7 प्रतिशत आपका जो operator है वो effective है अब इसी तरह से कुछ और factors पर आप काम कर सकते हैं कि अगर जो आपको actual production है 200 पीस दे रहा है तब आपका जो efficiency है कितनी निगल क्या रहे है तो यहाँ पर हमने एक्सल शीट में फर्मिले डाले हुए हैं तो यहाँ पर अगर मैं 200 करता हूं तो देख लिजे 95 परसेंट आपका operator effective है 95 परसेंट आपको efficiency दे रहा है इसी तरह से अगर वो 150 वर्ट पीस ही बना पाता है उस टाइम में तो आपका 71% operator efficiency निगल गया रहे है तो इस तरह से आप अपने operator की efficiency को check कर सकते हैं और यह भी दिखा सकते हैं कि भाई कौन सा operator कितनी मेहनत कर रहा है और उसका production है कितना ज़ादा जादा है इस तरह से आप ग्रोथ उस हिसाब से उसको दे सकते हैं तो यह एक scale है इंडस्ट्री में यह scale यूज किया जाता है कि किस तरह से आपका operator काम कर रहा है और उसको उस हिसाब से salary growth देना चाहिए तो यह एक factor है अगर आप एक engineer हैं, supervisor हैं या फिर आप एक shift in charge है तो आपको यह calculation आनी चाहिए तो यह calculation आप सिख गए होंगा और ऐसे ही कुछ और calculation की ज़रुद पड़ती है जो production line में आपको use करने पड़ती है तो ऐसे ही कुछ और informative videos मैं आपके लिए लेके आता रहूँगा तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कि लिए वीडियो में Thanks for watching वीडियो